इसमिल्ला इल्वाख्मादर वाहीम, असलाम अलेकुल दोस्तों NTS टेस्पोंचर की जाने पसे आप सबको अपने चैनल में खुश्वामदीद कहता हूँ दोस्तों आज के वीडियो सिन्फ पॉब्लिक सर्विस कमिशन Duty Controller in Civil Defense पेपर हेल्ड आन 20 जनवरी 2019 को एपेपर हुआ था Home Department में BPS 16 का पेपर था आज इस सिलसिले का Part 1 है दोस्तों Part No.1 आट टोटल इन्शालाँ चार या पांच पार्ट्स पर मुझ समिल होगे एपेपर तो चल्यें शुरू करते हैं देखते हैं पेपर कैसा था देखें दोस्तों Julius ये वो पेपर है पेपर मेरे पास जो है वो टाइप D का पेपर है इसमें BCD की पेपर होते हैं तो उसमें Question Shuffles होते हैं तो Question बाँए में एक जगवाद दूसरी भी और हमेरे पास जो पेपर है ये टाइप D का है ठीक है ये देखें सिन पॉब्लिक सर्विस कमिशन हैदराबाद का पेपर है और लिका हुए के प्री इंटर्व्यू रिटन टेस्ट पर दपोस्ट आप डिव्टी कंट्रोर रग इन सेवल डिपेंस पीपियस 16 अब पेपर वाज है संड़े 20 जन्वरी 20 जन्वरी संड़े वाले दिन तामने और टाइम टाइप इसका दस से साड़े ग्यार बजी रोल नंबर मेकसिमम मार इ लेकिन इतना बता दूँ कि इसमें 0.25 निगिट यो मारकिंग ती यह चीज़ें तक्रीबन तक्रीबन सब को पताए कि कैलकुलेटर जो है वो इलावड नहीं है प्लाना डिंगा जो नकल करते हुए बकड़ा गयो पेपर कैंसल होगा यह तमाम उस तरह के हिदायत हैं पेप यह वहां से पेपर को रीड़ाउट करके सौल करते हैं यह देखे पेपर है हमारे पास यह वाल पेपर टाइप डी का उसी वह ही चीज़ें मैंने यहां लिखी हुई है और यह जो जरूरी चीज़े थे हों मैं लिख चुका हूं बाकिस सारे हिदायत में ही लिखए यह होम पे ही पेपरता दोस्तों government of sin के तो चलिए देखते हैं कि question किस तरह थे इसमें question number one which of the following countries is following one party political system one party political system वो system होता है किसी भी मुल्क में सिर्फ एक ही party होती है और वो ही party हुकमरानी करती है बैकि जितने party होती है वो band होती है उस पर टॉबंदिया होती है और इस तरह के system जो है ये चाइना में है दोस्तों correct option इसमें option B है question number two को देखें question number two third month of each year is absorbed in the world as 3 मई जो है रोज हर साल के 3 मई को कैसे absorbed किया जाता है किस लिए मनाया जाता है world press freedom day के तरुपार मनाया जाता है और पस टाइम ये 1993 में United Nation के जन्मिल इसमली में ये बात होई और फिर उसी वक्त से हर साल ये 3 मई को मनाया जाता है question number three question देखें question number three करता है question number four को देखें दोस्तों question number four लिट्रेश लिट्रेशि रेट हम किसको कहते हैं वो शेख जो पड़ सकता हो और लिख सकता हो तो उसको हम लिट्रेशि रेट में काउंट करते हैं तो सार्थ के जितने ममालिक है तो उसमें सब्से ज्यादा highest लियर largest largest लिखा हुआ है लेकिन दिस इस होना चाहिए कि हाई येस होना चाहिए लिटरेशी रेट किस ममालिक का है जर आपको दिखाता हूँ दोस्तों सार्क में टोटल आठ ममालिक है सेवन है या या एट है सेवन ममालिक है सेवन है एट है इसे हमारे इस वक्त कोई तालुक नहीं लेकिन आपको बताता हूँ कि सबसे जयादा Literacy rate जो है वो मालदीब की है मालदीब का Literacy rate 99% है दूर्थो सरी लंका का 93% है सरी लंका 93% है इंडिया 73% है इंडिया 73% है बंगलदेश 65% है बंगलदेश 65% हैं पाकिस्तान 58% है तो पांचे नमबर पर पाकिस्तान अफगानिस्तान इसके पाद आता है उसका 31 प्यूस्द है सबसे विलो जो है वो अफगानिस्तान का है sobie टो ये दो चीजे हैं तो याद रखने है कि is जो है मालडीब का है सबसे कम जो है वो अफगानिस्तान का है और पाकिस्तान का पांच में नमबर फ़िप्टी एट परसंट है तो कर्रेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन ए है okay question number देखे question number six को question number six हमारे पास है this one when a person enters a dark room from bright light he is not able to see clearly for a little while because the iris is unable to delight to dilate the people immediately पापिल correct option इसमें option C है दोस्तों this is the correct option question number seven को देखे question number seven an iceberg an iceberg किसको कहते बरब का गोला is plotting in C how much of the moss will remain above the surface of water ये इसका correct option option a है correct option is a one tenth one over ten question number आगे देखे question number eight को question number eight है हमारे पास this one the rare view mirror of a motorway a vehicle is that is convex इस तरकी convex concave plane इस error के बारे में जो मेरे जो होते हैं इस बारे में पर्ड़ों दोस्तों इससे question आगे के चंसे बहुत होते हैं question number nine को देखे question number nine in order to prevent the corrosion of iron pipes they are often coated with a layer of zinc ये बात याद रखते हैं zinc का this process is called galvanization Christian कभी-कभी ऐसा आता है कि galvanization किस को कहते हैं किस process को ठीक है तो zinc और galvanization इन दोनों को याद रखे हैं तो correct option इसमें C था दोस्तों correct option इसमें option C इस process को galvanization कहते हैं question number 10 को देखे 10 number question को देखे the crack sound heard when dry hair is come with a hard rubber gum is due to जब हम बालों को कहंगी करते हैं rubber के बाव कहंगी से तो उससे आवाज ही निकलाती है इस कहते हैं ये किस स्वाज़ा से होती है this is due to small electric sparks correct option is B question number 11 को देखे question number 11 who elect president of Pakistan Pakistan को जो presidential election होते हैं उसमें vote कौन कौन डलते हैं उसमें senate assembly और قومी assembly सुभाई assembly और senate तमाम के तमाम डलते हैं तो correct option इसमें option D है दोस्तों question number 12 को देखे 12 number door is an area between ये कौन सा area होता है two rivers correct option is D question number 13 देखे question number 13 which country has constructed the world's longest sea bridge China correct option C question 14 को देखे CPI stands for consumer price index इससे inflation का rate मालूम करते हैं तो इसमें option consumer B economics वाल इसको चितर जानते हैं कि क्या होता है question number 15 को देखे पंदर number question JIT stands for JIT का आज कल पाकिस्तान में बहुत ज़़द चर्चा है and this stands for joint investigation team option be the correct option question 16 को देखे friendship bridge on Oaxos river connects Uzbekistan and Afghanistan correct option is B question number 17 को देखे the world's largest animal is blue whale correct option A question number 18 को देखे speaker of national assembly is asad qesar asad qesar ये 21 वा speaker है ये भी याद रखने है ये कहां से सेलेक्ट हुआ है इसको भी आपने डूनना है कौनसा नंबर किस अलका नंबर से कितने वोट इसने असिल के ये चिज़े में भी आ सके दोस्तों और कौमी से मवजूदे इसम्बली जो है ये पंदरा पिफ्टीन इसम्बली है asad qesar ने कब हाल पुटाय था पंदरा अगस दौदार अटारा को question number 19 को देखे question number 19 before independence East Timur was the part of Indonesia where is Indonesia option D correct option is D yes correct option is the Indonesia का ताप yes आगे देखे question number 20 and the last question of this video PKK as black listed as PKK ये कुर्दिस्तान वर्कर पाल्टी का नाम है और ये terrorist group में as black list क्या गिया है तो correct option is B तो ये दे दोस्तों इस सिलसिले की video number 1 पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके video को like और share लाजमे करें thank you for watching